अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वक़ार है और मैं आप लोगों का बायोलॉजी ट्यूटर हूँ। ये प्रोग्राम लार्ज जो हम आप लोगों के लिए पेश करते हैं, ये प्रोग्राम आप लोगों के क्लास नाइन्थ के सब्जेक्ट्स को कवर करता है। आप लोगों के साइंस के कॉन्सेप्ट्स एज़ वेल एज़ जो मैथमेटिक्स और इंग्लिश जो है उन सबको बेहतर बनाने के लिए आपके घरों पे पेश किया जाता है। आ, आप जानते हैं कि पिछले प्रोग्राम्स में हम लोगों ने biodiversity का एक टॉपिक स्टार्ट किया था। उस biodiversity के अंदर ही अभी हम उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। आज जो biodiversity में हम लोग करेंगे वो है we study about bacteria and we study about cyanobacteria या फिर blue green algae, blue green bacteria. ठीक है जी, तो आज हम इसको लेके चलते हैं आगे जनाब। हर प्रोग्राम की तरह आज भी हमारे कुछ लर्निंग आउटकम्स हैं जो आप मुलाहिज़ा फरमाएँ कि लर्निंग आउटकम्स में students today will be able to, number one, differentiate between aerobic and anaerobic bacteria. Number two, appreciate the importance of bacteria. Number three, list the harmful effects of bacteria. And number four, describe the structure and function of cyanobacteria. ठीक है जनाब। अच्छा, then as far as, तो ये तो आज के लर्निंग आउटकम्स हो गए जनाब कि डिफरेंशिएशन होगी एरोबिक एंड एनारोबिक बैक्टीरिया में, इंपॉर्टेंस, हार्मफुल इफेक्ट्स और स्ट्रक्चर फंक्शन ऑफ साइनोबैक्टीरिया हम करेंगे। और आज एक और एक और भी बात मैं आपको बताता चलूँ कि हम लोगों ने जो जो कुछ थोड़ा बहुत बैक्टीरियल स्ट्रक्चर के बारे में किया था पहले क्लासेस में, वो आज आप देखेंगे, उसकी एप्लीकेशन आज आप देखेंगे कि हम किस तरह उस नॉलेज को आज हम अप्लाई करेंगे, स्पेशली स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया में। ठीक है जी। अच्छा, अब देखिए बैक्टीरिया जो होते हैं हमारे पास, they are what are bacteria? They are prokaryotic structures. If you remember the word prokaryote, prokaryote याद है हमने बहुत पहले किया था सेल के चैप्टर के अंदर जब हमने डिफरेंसेस किए थे यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स में। आज आप देखिएगा कि किस तरह अप्लाई होते हैं। बैक्टीरिया जो होते हैं they are basically of two types. ठीक है जी, we have aerobic bacteria and we have anaerobic bacteria. पिछली क्लास में भी हमने बैक्टीरिया ही को पढ़ा था और, और हम लोगों ने बैक्टीरिया कवर किया था। आज उसी के का हम कंटिन्यूएशन कर रहे हैं। So aerobic bacteria and anaerobic bacteria. You see, कुछ बैक्टीरिया इस तरह के होते हैं कि जो फ़िज़ा में जो ऑक्सीजन होती है उसको इस्तेमाल करते हैं एनर्जी के लिए, और यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन सप्लाई उनके लिए ज़रूरी होती है, उनकी ज़िंदगी के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी होती है। लेकिन कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं कि जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती और वो बग़ैर ऑक्सीजन के या कम मिकदार की ऑक्सीजन की फ़ज़ा में भी सर्वाइव कर सकते हैं। अच्छा जी, तो इसलिए इन दोनों को हम कैटेगराइज कर लेते हैं, क्लासीफाई कर देते हैं कि जनाब एक तरह का बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन इस्तेमाल करता है उसको हम लोग एरोबिक बैक्टीरिया बोलते हैं, और वो बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन इस्तेमाल नहीं करता एनर्जी के लिए, उस बैक्टीरिया को हम एनएरोबिक बैक्टीरिया कहते हैं।
ठीक है जनाब। देखिए at the end of the day bacteria को एनर्जी चाहिए, या वो ऑक्सीजन इस्तेमाल करके करेगा। हम सब जानते हैं कि oxygen is important for respiration. What is respiration? It is a process by which you get energy. तो कुछ बैक्टीरिया ऑक्सीजन इस्तेमाल करते हैं एनर्जी के लिए, कुछ नहीं इस्तेमाल करते हैं एनर्जी के लिए। सिंपल। तो देखिए aerobic bacteria, bacteria that need, uh, oxygen for respiration are called aerobic bacteria. और उसकी एग्जांपल है स्टेफिलोकोकस ऑरियस। ये लफ्ज़ आपने पहले भी सुना होगा, जब हम लोग, uh, डिफरेंट, uh, क्लासीफाई हमने किया था, uh, according to different shapes of bacteria, bacilli, cocci वगैरह किया, तो ये Staphylococcus aureus is a type of cocci. और ये देखिए, ये इसकी एक तस्वीर में मुलाहिज़ा कीजिए। ये एक हमारे पास, uh, uh, पेट्री डिश है और पेट्री डिश के अंदर हमने ये बैक्टीरिया ग्रो किए हुए हैं। स्टेफ ऑरियस को, स्टेफिलोकोकस ऑरियस को हमने इसमें ग्रो किया हुआ है, तो ये शो कर रहे हैं। और ये मीडियम है, यानी कि जिस चीज़ के अंदर ग्रो करते हैं उसको मीडियम बोलते हैं। और ये डिश जो होती है पेट्री डिश होती है, ग्लास की एक समझने प्लेट होती है, छोटी सी प्लेट होती है, ठीक है। और हम लेबॉर्ट्रीज में इसको, इन चीज़ों को इसको इस्तेमाल करते हैं स्पेशली बैक्टीरिया ग्रोथ के लिए, to grow bacteria and other organisms, ठीक है। तो ये स्टेफ ऑरियस। अब हम अगर आ जाएं तो anaerobic bacteria, bacteria that do not require oxygen for respiration are called anaerobic bacteria. और इनकी एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये है बैसिलस एंथ्रासिस। बैसिलस एंथ्रासिस। अब बैसिलस एंथ्रासिस एक बहुत ख़ास किस्म की डिजीज़ कॉज करता है, जिसका बीच में बहुत चर्चा भी हुआ था, एंथ्रैक्स के नाम से। एंथ्रैक्स जो डिजीज़ है, ये कुछ तीन चार साल पहले बहुत ज़्यादा इसका, स्पेशली यूरोप में और, अ, अ, नॉर्थ अमेरिका की साइड पे बहुत ज़्यादा इसका एक शोर मचा था। एंथ्रैक्स बहुत डेडली डिजीज़ है। तो Bacillus anthracis is the one that causes the disease anthrax, ठीक है जी। बोथ इन एनिमल्स, ये एनिमल्स में भी होती है और मैन को भी अफेक्ट करती है, ठीक है जनाब। अच्छा जी, और bacilli we know they are rod shape bacteria. आपने तस्वीर में देखा होगा कि उसमें रॉड शेप बैक्टीरिया आपको नजर आ रहे होंगे, ठीक है, बैसिलस अगेन। अच्छा जी, now reproduction in bacteria. अब बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस कैसे होते हैं और बैक्टीरिया कैसे पैदा होंगे, ठीक है जी, किस तरीके से हम बैक्टीरिया को और, और बैक्टीरिया जो पैदा करेंगे। अब bacterium, bacterium is singular, bacteria is plural, सही है। Bacterium is singular, bacteria is plural. So bacterium reproduces asexually by simple division into two identical bacteria. This is called binary fission. Some bacteria reproduce sexually as well. So both sexual reproduction plus asexual reproduction. सही है। अब इसमें डिफरेंस आपको पता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में we, we need, uh, a male and a female and then we need the fusion of the gametes. दोनों फ्यूज करते हैं सेल्स और फिर, uh, आपको ऑफस्प्रिंग मिलते हैं, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक ही बैक्टीरिया या एक ही ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म जो है वो, uh, पैदा हो जाते हैं। अब ये जो, uh, uh, इसमें जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है बाइनरी फिशन, ये सिंपल क्या है? ये सिंपल माइटोटिक एक डिवीजन होती है, एक बैक्टीरियल सेल होता है वो divides into two, which divides into two. जब ये दो, ये एक bacterial cell gives rise to two bacterial cells, that's called binary fission, ठीक है जी।
तो दोनों किस्म की आपको इसमें आ, मिलेंगी, दोनों किस्म की आपको रिप्रोडक्शंस मिलेंगी, एक सेक्सुअल भी मिलेगी, एक सेक्सुअल दोनों मिलेंगी। ठीक है जनाब। अच्छा जी, अब अगर हम आ जाएं मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन में कि बैक्टीरिया एक से दूसरे को किस तरह लगते हैं। देखिए बैक्टीरिया का जब हम सुनते हैं ना कि नाम बैक्टीरिया, तो सबसे पहली चीज़ हमारे दिमाग में आती है अरे ये तो बीमारी के साथ होगा, ये तो बीमारी का कॉज करेगा, डिजीज़ कॉज करेगा, कोई किसी किस्म का कोई हार्मफुल इफेक्ट होगा बैक्टीरिया का, है कि नहीं। पहली चीज़ आप सो-, सोचते हैं अरे बैक्टीरिया ये तो कोई गलत काम ही करेगा हमारे ऊपर या प्लांट्स के ऊपर या एनिमल्स के ऊपर। लेकिन आप ये बात सुनकर गालिबन हैरान भी होंगे कि बैक्टीरिया, अ, दो किस्म के होते हैं, अच्छे बैक्टीरिया भी होते हैं और बुरे बैक्टीरिया भी होते हैं। अच्छे बैक्टीरिया वो होते हैं जो हमारे ऊपर या, अ, ऑर्गेनिजम्स के ऊपर एक अपना अच्छा इफेक्ट देते हैं, और जहाँ तक हार्मफुल बैक्टीरिया का ताल्लुक है तो वो डिजीज़ कॉज करते हैं। ठीक है जी, तो दोनों किस्म के बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। ठीक है जनाब। अच्छा, अब, अ, बैक्टीरिया फैलते किस तरीके से हैं? हमें, हम क्योंकि इस, अ, कॉन्स-, अ, कॉन्टेक्स्ट में जानते हैं कि जी बैक्टीरिया ज़्यादातर हमें, अ, डिजीज़ कॉज करते हैं और, अ, ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट्स हम, अ, होते हैं इंसानों के ऊपर, तो अब ये इनका स्प्रेड किस तरह से होता है? एक जगह पैदा तो हो गए, रिप्रोड्यूस भी कर लिया, अब फैलते किस तरीके से बैक्टीरिया, या एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे जाते हैं? So that's known as mode of transmission. How are they transmitted? एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे जाएंगे, या एक इंसान से दूसरे इंसान को कैसे लगेंगे, या एक, अ, जानदार से दूसरे जानदार की तरफ वो किस तरह से जाएंगे, किस तरह लगेगा। अब देखिए कुछ तरीके, कुछ, अ, रास्ते हैं जो बैक्टीरिया लेते हैं जिनसे वो, अ, फैलते हैं। पहला ड्रॉपलेट। ड्रॉपलेट का मतलब ये होता है कि जनाब किसी ने छींक मारी, अब आपको पता है छींक मारे तो जर्म्स निकलते हैं बाहर। बहुत मरतबा सुना होगा कि जनाब जब छींक मारे मुंह के आगे हाथ रख दिया जाए, जब खांसे तो मुंह के आगे हाथ रखें। तो इससे क्यों, क्यों रोका, क्यों बोला जाता है ऐसे कि मुंह के, मुंह के आगे आप हाथ रखें? इसकी वजह से ये है ताकि आपके जो मुंह से जो, अ, जर्म्स निकल रहे हैं, बैक्टीरिया वायरसेस जो भी निकल रहे हैं वो फैले नहीं। ठीक है, ये तो ये वजह होती है। सो ड्रॉपलेट का मतलब ये होता है कि आप, अ, सांस से उसको फैला रहे हैं, ठीक है, या, अ, अ, उसके अंदर ड्रॉपलेट्स के, की फॉर्म में वो बाहर निकल रहा है और वो फैल रहा है। अब देखिए मैं आपको इसकी एग्जांपल भी देता हूँ। ये देखिए, ये एक साहब को दिखाया गया जो छींक मार रहे हैं और बस ज़बरदस्त किस्म की छींक उन्होंने मारी है। और आगे जो आप देख सकते हैं कि जो दिखाया गया है, अ, आगे, ये इनके मुंह से निकल रहा है और ये नाक और मुंह से इनके निकला है, इनकी सांस के साथ बैक्टीरिया भी निकले हैं, जर्म्स भी निकले हैं। तो एक तो ये बहुत एक कॉमन, अ, तरीक़ा है बैक्टीरिया के फैलने का और स्पेशली वायरसेस के फैलने का भी। ठीक है, सही है जनाब। तो इसलिए हमेशा मुंह के आगे हाथ रखना चाहिए जब आप खांसें या जब आप छींके मारें। ठीक है, तो ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है, ये ड्रॉपलेट स्प्रेड है बाय ड्रॉपलेट। सही है जी। दूसरा आप आ जाएं कॉन्टैक्ट।
अब कॉन्टैक्ट किस तरह से? किसी को कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है, अब उसको जाके आपने उस जगह को हाथ लगा दिया या जिसको बैक्टीरिया है उस पर आपने हाथ लगा दिया, या कोई ऐसी चीज़ पकड़ ली जिस पर बैक्टीरिया है, जर्म्स हैं, ठीक है, तो उससे थ्रू कॉन्टैक्ट भी बैक्टीरिया जो लग सकते हैं। यानी कि अगर आप एक आदमी है जिससे फॉर एग्जांपल जिसने छींक मारी है, उसने मुंह के आगे हाथ रखा है, उसने फिर आपसे हाथ मिलाया, तो जब आप उससे हाथ मिलाएंगे तो बैक्टीरिया उससे ट्रांसमिट हो जाएंगे। अगर उसके हाथ में बैक्टीरिया हैं तो आपके हाथ में ट्रांसमिट हो जाएंगे, सही है। अगर आप फिर अपना नाक साफ़ करते हैं कुछ, या अपना मुंह साफ़ करते हैं उसी हाथ से, या कहीं आप हाथ लगा देते हैं, वो बैक्टीरिया वहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो मकसद है कॉन्टैक्ट, यानी कि उनको टच करना ज़रूरी है। तो with touch also bacteria can be transmitted with touch, ठीक है जी। अब देखें एक एग्जांपल क्या दी जाती है, ये देखिए जनाब, ये आ, आ, जो तस्वीर है इसके अंदर आपको दिखाया गया हाथ है, हाथ हाथ से आ, जो है आ, ये टूथपेस्ट खोला जा रहा है, ब्रश ब्रश हैं उसको आ, वो दिखाए गए हैं जिनके ऊपर गालिबन बैक्टीरिया शायद हो। तो अगर आप आ, इस तरह से इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो हो, मकसद है आम इस्तेमाल की चीज़ों पे भी बैक्टीरिया हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि जब आप ख़ास तौर से खाना खाएं तो अपने हाथ धो के फिर आप खाना खाएं, क्योंकि आपके हाथ में अनसीन बैक्टीरिया भी होते हैं। बैक्टीरिया नज़र तो नहीं आते लेकिन आपके हाथ पे हो सकते हैं। आम रोज़मर्रा की चीज़ों को इस्तेमाल करने में भी बैक्टीरिया आराम से आपके हाथ में आ सकते हैं थ्रू कॉन्टैक्ट। तो इसलिए कहा जाता है जनाब कि हाथ धोया जाए इससे पहले कि आप खाना खाएं, सही है। तो ये इसकी ये बहुत ही एक ज़रूरी पहलू है इस चीज़ का, ठीक है। तो इसमें दिखाया गया जी कॉन्टैक्ट से हो रहा है, टूथपेस्ट खोल रहे हैं, टूथपेस्ट से वो टूथब्रश पे लगाएंगे, फिर टूथब्रश इस्तेमाल करेंगे, तो एक तरीका है कि जिससे बैक्टीरिया आपके मुंह में जा सकता है और आपके हाथ में भी लग सकता है, ठीक है। तो ये इसमें ये शो किया गया है। अच्छा जी, then contaminated food, ऐसा खाना जो जिसके ऊपर बैक्टीरिया है, जो बासी खाना जैसे होता है या कुछ ख़राब हो जाए खाना, अगर गलती से वो खा लें या गलत तेल इस्तेमाल कर लें इस तरीके से, कंटेमिनेटेड मीन्स कि ऑलरेडी उस।